मुंबई की famous street food masala toast sandwich और cheese sandwich बनाने जा रही हूँ। इसे बनाना बहुत ज़्यादा इजी है दोस्तों, और यकीन मानिए जितना अमाउंट आप बाहर पे करते हैं इसे खाने के लिए, उतने ही अमाउंट में आप पूरे घर के लिए इसे बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए आइए बनाते हैं इस रेसिपी को। तो sandwich बनाने के लिए पहले हम मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने दो बड़े आलू अच्छे से बॉईल कर लिए हैं और उसे मैशर की सहायता से अच्छे से मैश कर लेना है। अब एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल देंगे, हल्का सा गर्म होने देंगे तेल को। उसके बाद ग्रेट किया हुआ अदरक लहसुन डाल देंगे। इसकी जगह पे आप पेस्ट भी डाल सकते हैं और इसे सिर्फ दो मिनट के लिए भून लेना है। उसके बाद इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। हल्दी मैंने एक चौथाई के करीब डाला है और इसे भी थोड़ी सी भून लेंगे। अब इसके बाद मैश किया जो आलू है वो डाल देंगे और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंगली डाल दीजिए और इसे भी दो तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। बहुत अच्छे से भूनना है, फ्लेम को मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है। अब इसके स्वाद को और इन्हेंस करने के लिए इसमें मैंने एक चम्मच के करीब ग्रीन चटनी डाल दिया है। इस ग्रीन चटनी को मैंने हरा धनिया, पुदीना और मिर्च को मिला के बनाया है। तो इसको डाल के हमें एक मिनट के लिए भून लेना है और फ्लेम को बंद करके अच्छे से ठंडा होने देना है। अब sandwich के लिए मैंने यहाँ पर ये सारी चीज़ें ले ली है। टमाटर को गोल आकार में काटा है और प्याज को भी गोल आकार में मैंने काट लिया है। ग्रीन चटनी जो मैंने बनाया था वही चटनी यूज़ कर लेंगे। ब्रेड ले लेंगे और जो काकड़ी है, काकड़ी को मैंने इस तरीके से लंबे आकार में काटा है। आप चाहें तो गोल आकार में भी काट सकते हैं। बटर यहाँ पर एकदम सॉफ्ट यूज़ करनी है जिससे आप ब्रेड में इजीली इसे स्प्रेड कर पाएँ। अब sandwich बनाने के लिए ब्रेड में पहले बटर लगा लेंगे अच्छे से, उसके बाद इसके ऊपर ग्रीन चटनी लगा लेंगे। इसके बाद इसमें आलू अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। इस तरीके से आलू को चारों तरफ लगा लेनी है। साथ में अब इसमें टमाटर डाल देंगे। इसके बाद इसमें हम प्याज डालेंगे। सारी चीज़ों को मैंने गोल आकार में काटी है तो आप डालने में बहुत इजीली हो जाता है। अब इसके बाद इसके ऊपर काकड़ी डाल देंगे। अब जो ऊपर हम ब्रेड रखेंगे उसमें भी थोड़ी सी बटर और ग्रीन चटनी हम इसमें स्प्रेड कर देंगे और इसको ऊपर से हम रख देंगे इस तरीके से। अब इसे हम बाद में ग्रिल करेंगे। इसके पहले हम cheese sandwich की तैयारी कर लेते हैं। इसमें भी हम ब्रेड में बटर और ग्रीन चटनी लगा देंगे। साथ में हम आलू की फिलिंग को भी अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। अब इसके ऊपर चीज़ की एक स्लाइस डाल देंगे, साथ में टमाटर भी डाल देंगे इसमें और प्याज डाल देंगे, साथ में हम काकड़ी भी डाल देंगे। और अब सेम उसी तरीके से ऊपर रखने वाली ब्रेड पे हम बटर और ग्रीन चटनी लगा देंगे। लेकिन उससे पहले हम फिर से एक चीज़ की स्लाइस को इसके ऊपर डाल देंगे, क्योंकि cheese toast sandwich बना रहे हैं तो डबल फिलिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अब इन दोनों sandwich को हम एक साथ ग्रिल कर लेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर इलेक्ट्रिक sandwich मेकर का यूज़ किया है। उसको थोड़ा सा बटर से ग्रीस कर लेंगे ताकि जो एक साइड से sandwich जो है वो चिपके ना। आप sandwich को तवे पे भी बना सकते हैं, बहुत बढ़िया बनती है तवे पे भी। मैंने खुद बनाई है और बहुत क्रिस्पी भी बनती है। ये देखिए ग्रीन लाइट ऑन हो चुका है sandwich मेकर का, तो मतलब हमारी sandwich बनके रेडी हो गई है। तो आज मैंने आपको दोनों तरीके से sandwich बना के बताया है, मसाला टोस्ट sandwich और चीज़ टोस्ट sandwich, दोनों ही बहुत बढ़िया लगती है। अगर आप चीज़ टोस्ट sandwich बना रहे हैं तो इस तरीके से डबल फिलिंग ज़रूर कीजिएगा, तभी आपको एक्चुअल cheese sandwich का मज़ा आएगा। तो दोस्तों बारिश के मौसम में इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपके फीडबैक्स भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। गर्मा गर्म चाय के साथ sandwich का मज़ा ही कुछ और है। वीडियो अगर अच्छी लगी दोस्तों तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।